फिर बात करते हैं चंद्रियान तीन मिशन की आज भारतिय समय के मुताबिक शाम 6 बच कर 4 मिनट पर चान पर सौफ लैंडिंग कराने की कोशिश होगी और इस रो की तरव से ये भी कहा गया है कि पूरा का पूरा ज़स्ट सिस्टम है उसकी नियमित जाच की जा रही है सब कु पर है दिली के नहरू प्लैनेटोरियम में इस वक्त क्या कुछ इंतिजाम किये गए हैं हमारे सेहुगी रवीश रंजन शुकला वहां पर मौजूद है रवीश का रूख करते हैं रवीश बताएं किस तरह के इंतिजाम है क्योंकि इस रो का जो यूट्यूब चैनल है ओफ अगर मैं आपको दिखाओं तो यहां पर आज तमाम सारे जो बच्चे हैं मीडिया का तमाम सारा जमावडा है तो यहां पर आप देखिए कि प्रग्यान रोवर एक मौडल लगाया गया है विक्रम लेंडर जो कि उतरेगा और उसके बाद में प्रग्यान रोवर जो वो सारा यहां पर मौडल लगाया गया है और इसके साथ में ना सिर्फ इस तरीके के मौडल लगाया गया है बलकि मैं आपको दिखाओं तो इस तरीके से एक जर्नी दिखाई गई है कि जो इसरो की जर्नी है वो किस तरीके से शुरू है यानि पी एसलवी जो चंडरियान प जरनी को दिखाया गया है कि किस तरीके से भारत ने एक इस तरीके से बैग्यानिक एक उचाई हासिल की है पिछले 20-25 सालों में तो उसकी पूरी जरनी को यहाँ पर दिखाया गया है नेरू पैरेटोरियम में आप देखिए कि कुछी देर के बाद में एक शो दिखाया जाना ह तो वो अभी शो जो है वो शुरू होने वाला है हम उसकी भी जलक आपको दिखाने की कोशिश करेंगे तो तमाम सारा यहां पर मीडिया का जमावडा लगा हुआ है और उस शो को दिखाने की तैयारी पूरी हो चुकी है लेकिन फिलहाल जो नहरू प्लैनेटोरियम है आज दि पर जो लैंड होगा तो वो एक एतिहासिक छण का गवाब बनने के लिए तमाम सारे लोग आज पहुंचने की उमीद है यहां पर सैकड़ों की तादात में लोग यहां पर पहुंचेंगे और रिश्चित तोर पर ना सिर्फ यहां पहुंचेंगे बलकि बहुत सारे स्कूल एक बहुत शांदार तरीके का यहां पर एक थेटर बनाया गया है और उसमें दिखाने की कोशिश की गई है तो यह नेरू प्लैनेटोरियम में पूरी तयारी है आप देखिए यह बच्चों ने जो है वो पेंटिंग्स को बनाया है कि अलग अलग तरीके के जो मीशन है ने लांचिंग है उसको देखने के लिए उस चड़का दवाह बनने के लिए तमाम सारे लोग यहां पर उपस्तित होंगे बैग्यानिक यहां पर आएंगे लोगों को समझाएंगे कि किस तरीके से यह चंद्रियान अथ्री का पूरा जो ओप्रेशन है वो होगा किस तरीके से ये लेंड करेगा बिल्कुल सॉफ लेंडिंग साउथ पोल पर होनी है छे बच कर शाम छे बच कर चार मिनट वो वक्त होगा सब की निगाह उस पर टिकी रहेगी बहुत बहुत शुक्रिया रवीश इस पूरी जानकारी के लिए आपका